Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो Sandhya ki Rasoi में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए फिर से एक नाश्ते की न्यू रेसिपी लेके आए हैं। पोहा और बेसन की बिल्कुल यूनिक है और बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है। अब यहाँ पर हम दो कप पोहा ले रहे हैं। पोहा नॉर्मल वाला है जो हम लोग खाते हैं। अब इसको हम साफ पानी से दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गंदा होता है। तो यहाँ पर मैंने पोहा को वॉश कर लिया है दो बार अच्छे पानी से। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे जिससे ये फूल जाए। यहाँ पर मैंने फ्राई पैन लिया है। फ्राई पैन में तीन से चार चम्मच ऑयल यूज़ किया है। ऑयल यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच हम जीरा ऐड करेंगे और एक चम्मच इसमें हम राई जो सरसों होती है उसको ऐड करेंगे और थोड़ी सी इसमें हम हींग डालेंगे। हींग डालना बहुत ज़रूरी है जब आप बेसन का यूज़ करें। अब यहाँ पर हम हरी मिर्च ऐड कर रहे हैं और साथ में एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं। गैस को बिल्कुल मीडियम कर दीजिए, नहीं तो हल्दी आपकी जल जाएगी। अब इसमें हमने कटी हुई जो हरी मिर्च भी ऐड की है, आप इसकी जगह पर चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते थे और सफ़ेद या काला तिल भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया है, इसको मीडियम गैस में ही हम भूनेंगे, नहीं तो ये हमारा जल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बेसन का कलर बिल्कुल चेंज होने लगा है, तो कलर यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। पोहा अच्छे से फूल गया है, हल्का सा ड्राई हो चुका है। अब इसमें जो हमने बेसन भूना था ना, वो बेसन भुना हुआ इसमें हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर बेसन मैंने भुना हुआ ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर हम कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक ऐड करेंगे। एक नींबू ऐड करेंगे, नींबू का रस। आप चाहें तो यहाँ पर आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और एक छोटी चम्मच यहाँ पर हम गरम मसाला ऐड करेंगे। अब हाथों की हेल्प से इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते करते हमें इनका एक डो बना के तैयार करना है। पोहा में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर रहता है, इसलिए इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है। इसी तरह से हमारा ये डो बन के तैयार हो जाएगा। अगर आपको हल्का ड्राई लगे तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ऑयल लिया है, ऑयल अच्छे से लगा के इसको फिर से एक बार गूँथ लिया है। तो यहाँ पर ये हमारा डो बन के तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर डो बन के तैयार हो चुका है। उसके बाद दोनों हाथों में हम लगाएँगे ऑयल और फिर नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। थोड़ा सा मसाला लिया है इसमें, तो हाथों की हेल्प से, दोनों के हाथों की हेल्प से हम इसको बनाएँगे। गोल गोल इसको घुमाएँगे, उसके बाद इसको इस तरह से दबा देंगे और इस तरह से ये हमारा नाश्ता बन गया है। तो इसी तरह से हम सभी नाश्ते जितने हमें बनाने हैं वो सभी बना लेंगे।
दूसरी तरफ फ्राई पैन में मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें हम अपने नाश्ते डालेंगे जितने बनाए थे। तेल यहाँ बहुत ज़्यादा गर्म रहता है, इसलिए नाश्ते को बहुत ही संभाल के आप डालिए, नहीं तो कहीं जल ना जाए। इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा। अब इनको आप अलटते पलटते सेक लीजिए और जब आप इनको सेकिएगा ना तो मीडियम गैस में ही सेकिएगा, नहीं तो ये क्रिस्पी बिल्कुल नहीं बनेंगे। आप अगर तेज़ गैस में सेक लेंगे तो जब तक ये सुनहरे ना हो तब तक आप इनको अलटते पलटते रहिए और इनको सेक लीजिए। तो यहाँ पर ये देखिए कलर चेंज हो चुका है, सुनहरे हो चुके हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह बाकी के सभी नाश्ते सेक लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये सभी नाश्ते हमारे अच्छे से सेक चुके हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं, देखने में ही लग रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने हुए हैं, बहुत ही कम समय में बन जाते हैं। सबसे अच्छी बात इसमें ये है कि इनको आप दो तीन हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं। सुबह की चाय के साथ या शाम की चाय के साथ खा सकते हैं। हमारी ये रेसिपी आप सभी लोगों को पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करिएगा।